अगर दोस्ती के बीच में राजनीति आ जाती है तो वो दोस्ती भी टिकाऊ नहीं होती है। जी हाँ, सही समझा आपने। और यही और इसी का एग्जाम्पल देखने को मिल रहा है बाड़मेर की सियासत में, जहाँ रविंद्र सिंह भाटी के निर्दलीय सांसद प्रत्याशी बनने के बाद उनका दोस्त भी अब उनका साथ छोड़ने वाले हैं, क्योंकि उन्हें वहाँ की आबो हवा का अंदाजा लग चुका है और शायद इसीलिए वो अब उनका साथ छोड़ रहे हैं। नहीं समझे आप तो मैं आपको समझाती हूं कौन है रविंद्र सिंह भाटी का ये दोस्त जो इनका साथ छोड़कर आबो हवा के साथ रुख अपना रहा है। कौन है और किसके साथ ये जुड़ रहा है और कैसे बनेंगे इसके हालात और कैसे बनेंगे बाड़मेर के समीकरण, सब कुछ बताऊंगी आपको डिटेल में इस वीडियो में, इसलिए जुड़े रहेगा आखिर तक मेरे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samwad. तो एक फोटो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये फोटो है अशोक गोदारा की सीएम भजनलाल शर्मा जी के साथ। और इस फोटो के जैसे ही सोशल मीडिया पर अपलोड होने की खबर आई, ये बनती जा रही है वायरल और लोग इस पर कई तरह की अब चर्चाएं कर रहे हैं। और यहाँ पर अब सवाल ये खड़ा हो रहा है कि अशोक गोदारा ने बीजेपी ज्वाइन कर ली है तो क्या रविंद्र सिंह भाटी का साथ छोड़ दिया है? क्योंकि अशोक गोदारा और रविंद्र सिंह भाटी एक दूसरे के पक्के दोस्त माने जाते थे, लेकिन अब ये दोस्ताना राजनीतिक गलियारों में आकर टूटता गया है। और ये जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं, इस तस्वीर पर अब आंकलन शुरू हो गया है लोगों का कि क्या इस मित्रता का, बीजेपी और अशोक गोदारा की मित्रता का असर रविंद्र सिंह भाटी पर पड़ेगा? क्या बाड़मेर की सियासत में जो समीकरण बनते बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं उनमें ये क्या रोल प्ले करेगा, इस पर लोग काफी चर्चाएं कर रहे हैं। कई लोगों का कहना है कि ये दोस्ताना लगभग किनारे पर आ चुका है, खत्म होने की कगार पर आ चुका है और अशोक गोदारा ने सब कुछ अपना, जैसा कि कहते हैं कि हम तन मन धन सब न्यौछावर कर देते हैं किसी के लिए, लेकिन अगला आपको कोई भाव नहीं देता या फिर आपके किए का कोई गुण एहसान नहीं मानता है, तब जाकर ऐसी सिचुएशन आती है जो अशोक गोदारा ने स्टेप लिया है उस सिलसिले में यहाँ पर लोग कह रहे हैं। और जिस तरह से आ, कई लोग ये भी मानते हैं कि यहाँ पर राजनीति में कुछ भी कभी भी हो सकता है, यहाँ पर किसी के लिए कोई नियम नहीं होते, ना दोस्ती के होते हैं ना दुश्मनी के होते हैं। यहाँ पर अच्छे-अच्छे दोस्त भी दुश्मन बन जाते हैं। इसके कई एग्जाम्पल आपको इतिहास से आपको मिल जाएंगे। और जिस तरह से आगे लोगों का मानना है कि ऐसा होने की संभावनाएं तो हैं, लेकिन कई लोग इसे अच्छा भी मान रहे हैं, लेकिन भाटी के खिलाफ प्रचार करेंगे अशोक गोदारा अगर बीजेपी के साथ मिलकर, तो कई लोगों का कहना है कि इसका भाटी के राजनीतिक करियर पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। और जिस तरह से ravindra singh bhati ने एमपी का चुनाव लड़ने की जब घोषणा की है तो कई लोगों का राजनीतिक गलियारों में कहना है कि पहले विधायकी तो कर लेते, आप अगर विधायकी करके अपने आप को प्रूव करते, लोगों की सेवा करते, तब जाकर एमपी का आप चुनाव लड़ते तो ज्यादा अच्छा होता। आप डायरेक्ट ही विधायक बनने के बाद एमपी बनने का सोच रहे हैं और केंद्र में जाने का सोच रहे हैं, तो एक बहुत बड़ी लंबी छलांग ये होगी और किस तरीके से ये पॉसिबल हो पाएगा ये देखना वाकई में दिलचस्प होगा, क्योंकि वहां पर कैलाश चौधरी का जो माहौल देखने को मिल रहा है उससे ये जो समीकरण है वो बीजेपी के पक्ष में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब भाटी इसको कितना प्रभावित कर पाते हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस के उम्मीदवार राम बेनीवाल भी हैं वहां पर, उन्होंने भी अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के चक्कर में आरएलपी को छोड़कर कांग्रेस ज्वाइन की और अब वो वहां पर कितने वोट बटोर पाते हैं ये देखना वाकई में दिलचस्प होगा। और ऐसे ही कई तरह के कमेंट्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। कुछ लोग अशोक गोदारा को स्वार्थी कह रहे हैं तो कुछ लोग रविंद्र भाटी को स्वार्थी कह रहे हैं कि जब उन्हें जरूरत पड़ी तब उन्होंने अशोक गोदारा का इस्तेमाल किया, उनकी मित्रता का सहारा लिया और जब से वो विधायक बने हैं तब से उन्होंने अशोक गोदारा की सुध तक नहीं ली है, इसलिए ऐसा होना लाजमी था। इस तरह की नित नई तस्वीरें राजनीतिक गलियारों में आपको देखने को मिलेगी और इन गलियारों में तमाम तरह की चर्चाएं भी चलती रहती हैं, लेकिन होता क्या है वो आपको सोचने की जरूरत है कि किस तरह से इस बार बाड़मेर, जो बाड़मेर जैसलमेर लोकसभा क्षेत्र वैसे भी हॉट सीट बना हुआ है और इस पर किस तरह से ये समीकरण बैठेंगे, क्योंकि वहां पर जाट और राजपूत के बीच की लड़ाई भी काफी जोर पकड़ती हुई दिखाई दे रही है। जब से उम्मीदवारों की घोषणा हुई है, प्रत्याशी चुनाव प्रचार प्रसार कर रहे हैं, नित नए आप फोटोज वीडियोस देखेंगे और नई नई तरह की चर्चाएं चलती रहेगी, लेकिन होगा वही जो जनता जनार्दन चाहती है, जिनको लगता है कि वाकई में लोग जिनको जिताने वाले हैं, जिस प्रत्याशी को वोट देने वाले हैं, उनसे जुड़ा हुआ भविष्य अगर आप देख पा रहे हैं तभी आप अपना कीमती वोट उनको देंगे। और ये जो चुनाव है वो प्रधानमंत्री चुनने का चुनाव है और वहां पर प्रत्याशियों की जो चेहरा होता है वो कितना गौण साबित हो जाएगा ये भी आने वाले चुनाव का रिजल्ट आपको बता डालेगा। लेकिन अगर आप इसी लोकसभा क्षेत्र से आते हैं और समझते हैं rajasthan की राजनीति को अच्छे तरीके से, तो आप भी बताइए कि क्या ये मित्रता बाड़मेर के समीकरणों पर कोई असर डाल पाएगी जो टूटती हुई दिखाई दे रही है। कैसा लगा वीडियो ये जरूर बताइएगा और ऐसे और वीडियोस के लिए देखना ना भूलेगा rajasthan samvad. नमस्कार।
कोरोना सोलटेक क्वालिटी, डेडिकेशन और कस्टमर सेटिस्फेक्शन को प्रायोरिटी पर रखते हुए हर इंडस्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी में कॉस्ट सेविंग कराने और उन्हें रिन्यूएबल एनर्जी की ताकत देने के लिए लगातार काम कर रहा है।
क्योंकि कोरोना सोलटेक में हमारा मानना है कि देश के रिसोर्सेज को सस्टेनेबल बनाने के लिए ज़रूरी है कि हम सबका उसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन हो। इसीलिए सोलर प्रोजेक्ट्स की टाइमली डिलीवरी करते हुए एक पार्टनर की तरह आपकी इंडस्ट्री को हम अपडेट करते हैं और हमेशा आपकी सर्विस के लिए तत्पर रहते हुए सोलर एनर्जी का पूरा पोटेंशियल आपको मिले, इसी दिशा में काम करते हैं।